हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? फिर से एक बार स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में career Bhai में। दोस्तों, बात आज हम ये कर रहे हैं कि Computer Operator की Job Description क्या होती है, यानी कि इनके जॉब के भीतर इनको कौन से कौन से जिम्मेदारियों का निर्वहन करना होता है, ये लोग अपने जॉब में क्या-क्या करते हैं। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इंतज़ार किस बात का कर रहे हैं, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही नए-नए वीडियोस देख सके, काम के वीडियोस देख सके। और साथ ही साथ अगर आपको Computer Operator से रिलेटेड और वीडियोस देखने हैं, जैसे कि एक अच्छा Computer Operator बनने के लिए कौन से skills की ज़रूरत होती है, या Computer Operator को salary कितनी मिलती है, या इनके interview के दौरान किस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं, तो दोस्तों ऊपर आई बटन पे आप क्लिक कर सकते हैं। मैंने उन सभी विषयों के ऊपर video बना करके रखे हैं, आप उनको भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर मैं शॉर्ट में कहूँ तो Computer Operator जो है वो किसी भी IT company में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। ये पोस्ट वो होती है जिस पोस्ट पे बैठा हुआ आदमी जो है वो सारे computer के मेंटेनेंस वर्क को कैरी आउट करता है। इसके अलावा हार्डवेयर में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो सॉल्व करने वाला सबसे पहला आदमी यही होता है। तो इसकी वजह से पोस्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बन जाती है। अब एक एक करके इनकी जो जिम्मेदारियां हैं उनके ऊपर भी नज़र डाल लेते हैं। तो दोस्तों इनकी सबसे पहली जिम्मेदारी ये होती है कि अगर कंपनी में नई सिस्टम्स लाई गई हैं, नए कंप्यूटर्स लाए गए हैं, या computer से रिलेटेड कुछ एक्सेसरीज लाई गई हैं, जैसे कि प्रिंटर हो गया, फैक्स मशीन हो गया, या अ, कुछ computer से कमांड आने वाले जो ज़ेरॉक्स मशीन होते हैं, जो computer की कमांड पे चलते हैं, ऐसे ज़ेरॉक्स मशीन्स भी होते हैं, तो उन सभी को सेटअप करना ये इनका काम होता है। तो अगर computer आया है तो उसको पूरी तरीके से आपको जो है वो जोड़ना पड़ेगा। सीपीयू से मॉनिटर जोड़ो, फिर माउस जोड़ो, फिर कीबोर्ड जोड़ो, फिर उसके सारे कनेक्शन करो और फिर उसको चालू करो। तो ये सारे काम जो है वो एक Computer Operator के पास होते हैं। साथ ही साथ अगर दूसरा कोई डिवाइस computer से जुड़ने वाला है तो उस डिवाइस को भी रेडी करना, computer से जोड़ना, computer में कॉन्फ़िगर करना, ये काम इन्हीं के पास होता है। इसके अलावा ये लोग IT team जो होती है उनके साथ भी यहाँ पर कोलैबोरेट करते हैं, क्योंकि कुछ-कुछ कंपनियाँ ऐसी होती हैं जहाँ पर computer सिस्टम्स जो है वो एक सर्टन सम टाइम पर चालू करना ज़रूरी होता है। तो इसके लिए वो जो शेड्यूल होता है वो तय करने के लिए भी ये लोग IT team के साथ कोलैबोरेट करते हैं और फिर वैसे का वैसा काम वहाँ पर करते हैं, जिससे कि कहीं पर भी काम नहीं रुकता है। क्योंकि आजकल के ज़माने में आपको पता है कि इंटरनेट के ऊपर सारा काम चलता है, तो computer चालू रखना ज़रूरी बन जाता है सर्वर्स के लिए। तो इसकी वजह से ये सारा शेड्यूलिंग भी ये लोग करते हैं। इसके अलावा जब भी ऑफिस में ये लोग अकेले होते हैं या सबसे पहले आते हैं, तब computer चालू करने होते हैं, उनको कुछ कमांड देनी होती है। तो ये अगर डेली रूटीन है उनका तो उनको पहले से ही बताया जाता है। तो ये लोग सबसे पहले आते हैं, कंप्यूटर्स को जो ज़रूरी कमांड्स हैं वो दे करके रखते हैं, ताकि बाद में जब लोग आए तो उनको पूरा स्टार्टिंग प्रोसेस जो होता है वो करने की ज़रूरत ना पड़े। और साथ ही साथ डे एंड पर सारे सिस्टम्स को अगर शट करना है तो यही लोग सारे सिस्टम्स को वहाँ पर जा कर के शट भी करते हैं। इसके अलावा सिस्टम के अंदर जो है वो स्टॉप मैसेजेस आते हैं और एरर मैसेजेस भी आते हैं, तो उनके ऊपर भी इन लोगों को नज़र रखनी पड़ती है कि सिस्टम के अंदर कोई ग्लीच तो नहीं आ रहा है, कोई बग तो नहीं आ रहा है, जिसकी वजह से कोई सर्टन सम स्टॉप मैसेज आपको आ रहा है या एरर मैसेज आ रहा है। इसके अलावा वहाँ पर अगर कुछ करप्ट फाइल्स हैं तो भी वहाँ पर एरर के मैसेजेस आ सकते हैं। तो इन सभी के ऊपर नज़र रखना इनका काम होता है और उसको रेक्टिफाई करना भी इनका काम होता है। इसके अलावा computer के अंदर अगर कुछ दूसरे तरीके के एरर्स आ रहे हैं तो उनको भी ये लोग करेक्ट करते हैं, या जनरल ऑपरेशंस में भी कुछ कुछ प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, डिस्प्ले प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, जिस तरीके की सिस्टम दिख रही है उसको एक्सेस करने में प्रॉब्लम आ सकते हैं, तो उसको सेट करना भी इनका काम होता है। इसके अलावा प्रिंटर्स में पेपर्स लोड करना, जेरोक्स मशीन में पेपर्स लोड करना, ये भी इनका काम होता है। साथ ही साथ नए जो इक्विपमेंट्स हैं उनको एडजस्ट करना भी इन्हीं का काम होता है। अब मान लीजिए कि कोई प्रिंटर चल रहा है लेकिन उसके अंदर जो स्याही पड़ती है उसका बैलेंस ठीक नहीं है, तो जो प्रिंट निकलेंगे वो बिल्कुल ख़राब निकलेंगे, वो क्लैरिटी वाले नहीं होंगे। तो उसका जो पूरा सेटिंग करना होता है तो यही लोग उसको सेटिंग करके देते हैं ताकि सारी चीज़ें जो है वो स्मूथली चलती रहे। सेम गोज़ विथ अगर आपके कंपनी में ज़ेरॉक्स मशीन वगैरह है तो उसका भी सेटिंग यही लोग करते हैं। इसके अलावा जो लोग computer के ऊपर बैठ करके दिन भर काम करते हैं उनको अलग-अलग तरीके की तकलीफ़ें भी आ सकती हैं, कुछ डाउट्स भी हो सकते हैं सिस्टम के बारे में। तो ये डाउट्स अगर होते हैं तो वो लोग कंप्यूटर ऑपरेटर्स को ही कांटेक्ट करते हैं, फिर वो आकर के उनके डाउट्स भी क्लियर करते हैं, कोई अगर प्रॉब्लम है तो उसको भी रेक्टिफाई करते हैं। इसके अलावा प्रिवेंटिव मेंटेनेंस करना ये इनका एक बहुत बड़ा काम होता है, क्योंकि सारे computer जो है वो चलने वाली हालत में रखने पड़ते हैं ताकि काम ना रुके। साथ ही साथ बाकी के जो इक्विपमेंट्स होते हैं, printers, xerox machines, fax machines, इसके अलावा बाकी के भी जो अटैचमेंट्स लगते हैं वहाँ पर प्रोजेक्टर्स होते हैं, इसके अलावा भी कई सारी सिस्टम्स होती हैं, तो उनको जो है वो मेंटेन करके रखना ये इनका काम होता है, जिससे कि ऐन मौके पर आकर के वो मशीन्स जो है वो काम करना बंद ना कर दे। इसके अलावा ऑफिस के अंदर जो सप्लाई इन्वेंट्री है उसको भी ये लोग मैनेज करते हैं। तो जो भी चीज़ें computer से रिलेटेड चाहिए होंगी, जिसका सप्लाई चाहिए होगा, वो सारी चीज़ें यही लोग देखते हैं। तो रिमोट में पड़ने वाले सेल से लेकर के वायरलेस वहाँ पर कीबोर्ड, वायरलेस माउस, उसके अंदर पड़ने वाली बैटरीज, इसके अलावा इंक कार्ट्रिजेस, ये सारी सारी चीज़ें जो आपके प्रिंटर में, ज़ेरॉक्स मशीन में पेपर जाते हैं वो पेपर्स, ऐसी छोटी मोटी सारी चीज़ों का जो स्टॉक करना होता है, इसके बारे में ये लोग ध्यान देते हैं कि स्टॉक कितना बचा है, कितने की ज़रूरत है, उसके हिसाब से ऑर्डर देना और स्टॉक मंगवा लेना। इसके अलावा एक बहुत ही ज़रूरी काम कि कंपनी के जो भी सारे computer सिस्टम्स हैं उनकी सिक्योरिटी का ध्यान रखना भी इनके वर्क प्रोफाइल में ही आता है, क्योंकि इन कंप्यूटर्स के अंदर कंपनी की बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन हो सकती है, काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन हो सकती है, तो इसको वहाँ पर सिक्योर्ड रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बड़े-बड़े कंपनियों के कंप्यूटर्स को हैक भी किया जा सकता है, उनके ऊपर साइबर अटैक किया जा सकता है, तो उससे सारे computer सिस्टम्स को बचाना, उनके अंदर एंटीवायरस अपलोड करना, उसको रेगुलरली चेक करते रहना कि कहीं computer में कोई बग या वायरस तो नहीं है, अगर ऐसा है तो उसको कैसे निकाला जाए, computer को फॉर्मेट करना पड़ेगा क्या, अगर computer पूरी तरीके से करप्ट भी हो गया है तो भी इन्हीं को बुलाया जाता है ताकि जो डेटा है उसकी रिकवरी हो सके। तो ये सारी चीज़ें इनको अपने जॉब के अंदर करनी होती है। तो बस दोस्तों आज के video में इतना ही। I hope ये video आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर video पसंद आया है तो video को लाइक ज़रूर कर दीजिए और साथ ही साथ अगर आपके इर्द गिर्द कोई भी आदमी computer operator का जॉब लेना चाहता है उस तक ये video ज़रूर पहुंचा दें, यानी कि इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर कर दें।